नमस्कार, जय श्री कृष्णा। मैं राकेश SHIVANI ASTRO channel में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और जैसा कि कुछ लास्ट वीडियो से मैं आपको बता रहा हूं कि सूर्य पे विभिन्न ग्रहों की दृष्टि का फल क्या होता है, उसके साथ साथ यह भी आवश्यक है कि सूर्य किस राशि में बैठा है या किस ग्रह की राशि में बैठा है। तो आज हम बात करेंगे सूर्य का सिंह राशि पे फल, कि सूर्य अगर सिंह राशि में हो तो किस तरह के फल मिलते हैं। तो उसके लिए शास्त्रों में कहा गया है, सारावली में एक श्लोक है, उसमें लिखा है, मेधावी सुकुलकत्र कफार्दितो भूपल वल्लभो मनुजय। यानी वो कहते हैं कि सिंहस्थ सूर्य हो, सिंहस्थ सूर्य हो, अगर सूर्य राशि में, सिंह राशि में सूर्य हो तो बोलते हैं रिपुहंता। रिपुहंता ऐसा इंसान शत्रुनाशक होता है। क्रोध परो विशिष्ट चेष्टो, क्रोध वाला होता है, विशिष्ट होता है, चेष्टा करता रहता है, जब तक कोई चीज काम को अचीव नहीं कर लेता तब तक चेष्टा करता रहता है। वनाद्रि दुर्गचर, किलों में और वनों में चरने वाला होता है, घूमने वाला होता है, वन पर्वत में घूमने का शौकीन होता है, उत्साही होता है, शूरवीर होता है, गंभीर होता है, स्थिर सत्वो मुखर मुखर होता है, क्षितिपाल को धन समृद्ध है, धन से समृद्ध होता है, स्थिर मनोभावों वाला होता है और ख्याति प्राप्त होता है। तो ये है अगर सूर्य सिंह राशि में हो। अब सूर्य सिंह राशि में बैठा हुआ है किसी कुंडली में, आप अपनी कुंडली देखिए, अगर सूर्य सिंह राशि में बैठा हुआ है और उस पर चंद्रमा की दृष्टि है तो आप देखिए क्या होता है। अगर चंद्रमा की दृष्टि है तो कहते हैं कि मेधावी सुकलत्र कफार्दितो भूप वल्लभो मनुज आदित्य सिंहस्थे चंद्रेण निरीक्षितो भवति। अगर चंद्रमा की दृष्टि हो सूर्य पर तो ऐसा व्यक्ति बहुत बुद्धिमान, अच्छी पत्नी वाला, कफ से पीड़ित होता है और बहुत होशियार और इंटेलिजेंट होता है। और यही सूर्य अगर सिंह राशि में बैठा हो और मंगल से दृष्ट हो तब परदारत शूर साहसकरी कृत्यो दमो रौद्र दिव सकरे सिंहस्ते कुजैन दष्ट प्रधानस्य। तो क्या कहते हैं, ऐसा हो तो पर स्त्री में रति रखने वाला, पर स्त्री में रुचि रखने वाला होता है, शूरवीर होता है, साहसिक कार्य करने वाला होता है, परिश्रमी होता है, रौद्र स्वभाव वाला होता है और वह एक लीडर होता है। सूर्य सिंह राशि में हो और बुध की दृष्टि उस पर हो तब क्या होता है, विद्वान लिपि लेख कर किताब सेवी परिभ्रमित ही न। विद्वान होता है, लेख लिखने वाला होता है। सिंहस्ते दिव सकरे बुधेन दृष्टेन बहुसत्व। तो वो कहता है विद्वान होता है, लिपिकार होता है, लेखाकार होता है, लेकिन धूर्त लोगों से घिरा रहने वाला होता है और कम सत्व वाला होता है। ये चीज उसमें होती है अगर सूर्य सिंह राशि में हो और बुध से दृष्ट हो।
इसके साथ सूर्य सिंह राशि में हो और गुरु से दृष्ट हो, गुरु को देवताओं का गुरु बोले जाते हैं, तो वो कहते हैं देवराम तटकान करोति सत्वाधिको विजनशील है, सिंगे सहस्त्र रश्मो सुर गुरुष्टे महाबुद्धि। गुरु से दृष्ट हो सूर्य अगर, तो ऐसा व्यक्ति देवालय बनवाने वाला, मंदिर बनवाने वाला, बाग बनवाने वाला होता है, अधिक सत्वशील होता है, एकांत प्रिय होता है और महाबुद्धिमान होता है। और इसके अतिरिक्त अगर सूर्य सिंह राशि में हो और शुक्र से दृष्ट हो तो बताया गया है दूर ना कम कष्टु गैरो भिक्षितो निर्दयो विगत लज्ज सिंहे तिमिर विनाशे शुक्रेण निरीक्षितो जाता है। शुक्र से दृष्ट सूर्य हो तो ऐसा व्यक्ति का नाम बहुत अच्छा नहीं हो पाता, रोगों से पीड़ित रह सकता है, निर्दयी हो सकता है। और शनि से ग्रस्त हो तो सब काम बिगाड़ने वाला होता है, दूसरों को सताने वाला होता है और नपुंसक होने के भी चांस उसके हो जाते हैं अगर शुक्र सूर्य सूर्य की राशि सिंह राशि में है और उसके ऊपर शनि की दृष्टि है। तो ये था सूर्य का सिंह राशिगत फल। आने वाली वीडियो में आपको बताएंगे कि सूर्य अगर कन्या राशि में हो तो उसका फल क्या होता है और सूर्य फिर बुध की राशि में हो और विभिन्न ग्रहों की दृष्टि हो तो कैसा फल होता है। आशा करता हूं आपको समझ में आया होगा। समझ में आया तो काइंडली लाइक और सब्सक्राइब कीजिएगा। इसके अलावा हम लोग नए बैच स्टार्ट करने जा रहे हैं एडवांस astrology के, मेडिकल astrology के, रेमेडीज के। तो जो लोग भी इंटरेस्टेड हैं ज्वाइन करने में, वो डिफरेंट बैच में अपना वो नामांकन करा सकते हैं। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण।